भारतीय सेना के एक ऐसे जवान जिन्होंने 1965 के युद्ध में 9 गोलियां लगने की वजह से अपने दोनों पैर गंवा दिए, लेकिन इसके बावजूद भी हार न मानते हुए अपने दृढ़ आत्मविश्वास के चलते पैरा ओलंपिक गेम्स में भारत के लिए सबसे पहला गोल्ड मेडल जीता। कौन है ये जवान, चलिए जानते हैं। Maharashtra के Sangli जिले के रहने वाले Murlikant Petkar जी ने 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध में हिस्सा लिया था। युद्ध के दौरान पाकिस्तानियों से लड़ते हुए उन्हें पैर और कमर में 9 गोलियां लगी थी, जिसके चलते उन्होंने अपने दोनों पैर गंवा दिए। लेकिन बचपन से स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट होने की वजह से Murlikant ji खाली बैठना नहीं चाहते थे, इसलिए उन्होंने कोच की मदद से स्विमिंग सीखना शुरू कर दिया, जिसके बाद उन्होंने पैरा फ्री स्टाइल स्विमिंग की कैटेगरी में पैरा ओलंपिक गेम्स के लिए तैयारी करनी शुरू कर दी और साल 1972 में Germany में हुए पैरा ओलंपिक गेम्स के 50 मीटर फ्री स्टाइल स्विमिंग को महज 37.33 सेकंड में पार करके वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल जीत लिया। पर दुख की बात तो यह है कि आज शायद ही इनके बारे में कोई जानता है। गाइस, पेटकर जी के जज्बे के लिए हम उन्हें सलाम करते हैं। मिलते हैं।